दोस्तों मैं आपका दोस्त हितेन मलिक आपका स्वागत करता हूँ वी राइट विजन ग्लासिज में आज हम लोग टाइमन वर्क का अगला कॉंसेप्ट इफिसियंसी और बचे हुए जो भी इसके जैसे मैन वोमेन चिल्डरंस इन सब में जो वो क्वेशियंस पूछता है काम करने की जैसे पहले लेक्शन में भी बताया था 2 परषयंसी दोसरे कीぎ hier मेरें 250 मिट्रमत करता था दोस्तों और मेरी वीडियो में एक स्बीटीक है जिसमें वौ गया था सॉभ्याइक दोस ने कमेंट किया था की वह संब साइद गलत है वहां पर सम होना चीह था 12 मैंने 13 कर लिया है एक बार आप उसको कर लेंगे ठीक है उम्यद करता हूं कि उस आगे की इस तरीके की गलती रिपीट ना हो मेरे से यह मैं आप देखूंगा आगे ठीक है चलिए आज संता का टोपिक कंप्लेट कर लेते हैं किस परकार से पहला कुशन हम लोग तोगेधर देफिनिस अजॉब या वर्क इन 18 डेज ठीक है इन हाव मैनी डेज एक एन फिनिस दी जॉब अलों किसी कार्य को करने में ए बी से दोगुना अच्छा है यदि दोनों उसकार्य को 18 दिनों में कर देते हैं तो बताइए अकेला कितमे दिनों उसकार्य को पूरा करेगा किस तरीके से अप्रोच करेंगे हम लोग वो देख लेते हैं ठीक है कोई भी एफिसियंसी का कुश्यन आए दोस्तों आपको अप्रोच एक ही करनी है वो क्या ह मैं मालेता हूं कि एक ही जो इफिसियंसी है वो 100 है या बीगी मान नों बैटर क्यूं होगा बीगी मानला अगर हम लोगों ने एक ही मानी होती तो फिर बीगी हम लोगों को एक ही respect में निकालने पड़ती है ना बैटर आप क्या करो पहले ही बीगी देलो कि बी 100% है कह सकते ह जोग इसमें 100 हाथियों का भल है 100 आद्मियों का इस से दो गुना अच्छा है इसका मतला हम एक पास में कितने आद्मियों की सकती हो जाएगी 200 आद्मियों की सकती हो जाएगी ठीक है चलिए अब एक चीज़ हम लोग सीख लेते हैं M D H, यह काम आएगा, अपोन डब्ल्यू, कंडिशन वन, M D H, अपोन डब्ल्यू, 2, कंडिशन, ठीक है? है क्या ये? यह मैन है, यह डेज है, यह आर्स है, और यह अपोन में बर्क है, मतला, कुछ आधनी मिलकर, कुछ दिनों में, कुछ घंटे काम करें तो एक काम कंप्लीट हो जाएगा जो वो करना चाहते हैं condition number one और उनजिसी काम को अगर कोई अलग तरीके से अलग आदमियों के द्वारा अलग दिन में अलग घंटे काम करवाकें किया जाए तो वो condition number two यहां कैसे apply करेंगे हम उस चीज को देख लेते हैं ठीक है इसने दिया हुआ है question में कि दोनों मिलके 18 दिन में करते हैं यहां पे दोनों मिला दो यहां पे दोनों मिला दो तो कितने आदमी मेरे पास में हो गई कितनी सक्ती हो गई 300 और वो 300 आदमी कितने दिन में कर लेते हैं 18 दिन में ना घंटे दिये हैं और काम कितना है एक ठीक है तो उसको एजिटीस अध़ लेंगे आगे अब दूसरी कंडिशन ये बनेगी कि ए अकेला कितने दिन में करेगा और एक इसक्ति कितनी है 200 आदमियों कि और वो कितने दिन में करेगा multiply by d कर दीजिए double zero से double zero cancel कर दीजिए और two से ये nine time कितना हो गया 27 days और यही मेरा क्या होगा answer होगा किस के लिए a के लिए अगर उसे उने b पूछा होता तो यहाँ पे किस की power आ जाती b की आ जाती और यहाँ से फिर किस का काम निकल जाता b का निकल जाता कि b अकेला कितने दिन में करेगा ठीक है उम्यद करता हूं कि आपको यह question अच्छे समझ में आ गया होगा अब देखते हैं उसी case पे दूसरा question हम लोग देख लेते हैं इस question में कहा है कि a और b दोनों ने मिलके किसी काम को साथ दिन में पूरा कर लिया ठीक है a की efficiency b से seven by four times है आपको बताना है कि a अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा a वे b किसी काम को साथ दिनों में मिलकर पूरा कर सकते हैं यदि a b से साथ बटे चार बुना अच्छा हो तो बताएए अकेला कितने दिन में उस काम को पूरा कर देगा क्या approach रहेगी हम लोग उसको देख लेते हैं अब देखते हैं दोस्तों क्या approach हम लोग इसमें use करेंगे ठीक है इसको दो approach से क्यादा सकता है जो पहला question था वो directly था उसमें fraction का कोई मामला नहीं था इसलिए हम लोगोंने 100 मान लिया कोई एक मान लेता है कोई 100 मान लेता है कोई 1000 मान लेता है पनी मर्जी है इसको भी हम इस तरीके से कर सकते हैं ठीक है तो दो approach करेंगे क्या क्या हो सकती है वो देख लेते हैं पहली अप्रोच तो यही है कि बी को माल लो 100 तो ए कितना हो जाएगा हंडेड सेवन बाइफ फोर से 25 यहनी 175 अब यहां से अप्रोच करेंगे कि इन दोनों को एडिशन करो तो 275 हो गया और अकेला कितने दिन हो जाते हैं 7 एकेला 175 है कितने दिन मैं करेगा डी 25 से 7 बार 25 से यह 11 टाइम्स साथ से साथ तो दिन कितने आ गए 7 डेज तो यहां पे दिन कितने हो जाएंगे डी 11 टेज ठीक है दोस्तों और यहीं हम लोगों का क्या होगा अंसर होगा सगने प्रोच क्या होगी वो देख लेते हैं ए जो है वो बी का 7 बाई 4 है यही तो बात है न अब डारेक्टली बी को 4 और ए को 7 क्यों ना मान दो टेक काम होगे हम लोगों का कि ए अगर क्या है 7 और ऑद यह कितना हो गया 4 हो गया टेक चलिए इस एप्रोच को देखते हैं दोनों एड हुए त issue कितना हुआ 11 और कितने दिन में कर सकते हैं 7 ए अकेला 7 अů बी कितना हो जाएगा 11 टेज और यही हम क्या कर सकते थे को एक कर सकते थे एक को दो मान सकते थे तो लोगों के पास में दोनों एप्रोच हो गई मैंने पिछली बार यह इसलिए नहीं बताई थी कि आपको यहां पर कर सकते हैं जाके बढ़ते हैं अगला कुशन देख लेते हैं दोस्तों बहुत अच्छा क्श्चन है और सग्रवाल की इस तरीके के अगर इस तरीके में अगर डिजिट बदल के वो हमें दे दे फिर क्या होगा है ना तो हम लोगों को इसकी अप्रोच पतावनी चाहिए कि किस तरीके से इस को करना है क्यों क्या है पहले वो देख लेते हैं A does half as much work as B in 3 by 4th of time Language थोड़ी सी अटपटी है समझ में नहीं आ रही है आएगे ठीक है क्या है मैं समझाओगा If together they take 18 days to complete the work then find out how much time will take B to do it alone अब देखो इसकी language क्या है क्या है क्या है बी के द्वारा लिए गए समय के तीन बटे चार समय में ए उसका आधा काम करता है यदि दोनों मिलकर 18 दिनों में काम कर देते हैं तो B अकेला उसकाम को कितने दिन में करेगा ठीक है अप्रोच क्या होगी क्योशन किस तरीके से हम लोगों को कह रहा है क्या बोल रहा है वह मैं अभी समझा देता हूं आपको लिए है तीन घंटे लिए है तो B ने कितने लिए है चार लिए है लेकिन जब बात आती है काम करने की यानि एफिसियंसी की वर्क करने की तो A ने कुल एक काम किया है क्योंकि A ने B का आधा किया है ना तो B ने कितने काम कर दिया होंगे दो काम कर दिया होंगे हम लोगों के पास में इनका time सेम नहीं है बागी जितने भी questions हम लोग करते थे उसमें क्या होता था efficiency समय कुछ ना कुछ equal है ठीक है उन्हें equally छूट दी जाती थी काम करने की यहाँ पे नहीं है तो क्या करो आप इनका जो time है वो equal करो तो time equal करने के लिए क्या करो इस equation में तो कर दो चार से multiply और इसमें कर दो तीन से multiply क्योंकि जब time बढ़ता रहेगा obvious सी बात है काम भी बढ़ेगा है ना चलिए देख लेते हैं हम लोग तो time का जो नहा ratio है वो कितना आ गया 12 ratio 12 मतलब दोनों का time same कर दिया हमने की same time में वो कितना काम करेंगे ठीक है कितना करेंगे वो efficiency यहाँपे आ जाती है की यह हो जाएगी चार और यह हो जाएगी 6 A, B की अब देखो यह efficiency का question मन गया कि A की efficiency है 4 काम करने की, B की efficiency है 6 काम करने की, उतने ही time में, दोनों ने मिलके, यानि 10 की efficiency से, कितने समय में काम कर दिया, 18 दिनों अब पूछा किसका है सिर्फ B का, तो B का निकाल दो, कितने दिन होगा ठीक है, तो B की efficiency 6 तो B का days कितने आ जाएंगे 30 days और यह हम लोगों का क्या होगा, answer होगा यहाँ पर कभी-कभी A पूछ लेता है तो किसकी efficiency आपे पूछ कर देनी है आपको A की, तो आपको A का answer मिल जाएगा ठीक है, उमीद करता हूँ यह question आपको समझ में आगया होगा एक और ऐसा ही example कर लेते हैं जिससे वाना कुन सकीए, clear हो जाए digit change करके ठीक है दोस्तो, देख लेते हैं अगला question same है A does half as much work as B in one by third of the time if together they take 10 days to complete the work then find out how much time will be take to do it alone, इस बार A का निकाल दो चलो, ठीक है इस बार A का निकाल दो Hindi मेडिया मेरे भाई जितने भी हैं वो सब क्या करेंगे, बस digit change कर देंगे बागी question as it is रहेगा, ठीक चलिए, करते थे क्या वो approach हम लोग देख लेते हैं यहापे, दिया है time पहले तो A और B 1 third और काम दिया है आदा, यानि 1, 2 तो time को पूरा करने के लिए इस equation में 3 का multiply हम लोगों को करना पड़ेगा, यहाँ तो 1 का multiply करने में कोई हम लोगों को फायदा ही नहीं होगा तो time का जो ratio है कितना आ जाएगा, 3 ratio 3 और efficiency का ratio कितना आ जाएगा हम लोगों के पास में 3 ratio 2 sorry फिससे फोन आ गया था यह पढ़ाई के पीच में फोन यहाँ थोले से आनिक रख हो जाते हैं नहीं, चलिए, continue कर लेते हैं आगे efficiency, हम लोगों की कितनी आ गई 3 ratio 2, किसकी है अब बात कर लेते हैं question पर क्योंकि यह हमारे किसका question बन गया efficiency का question बन गया चलिए बात कर लेते हैं कह रहा है कि दोनों मिलके, दोनों मिलके हो कितना हो गया पांच, कितने दिन में काम खत्म कर देते हैं 10, किसकी पूछ रहा है A की, यानि 3 A days कितना हुआ यह पचास आप उनमें 3 कर दीजिए 16, 2 by 3 days आजाएगा अंसर आपका किसका A का, ठीक है और यही हम लोगों का क्या होगा अंसर होगा, अगर वो बात करता है यहाँ पर B के लिए तो आप यहाँ पर efficiency कितनी कर देते 2 फिर कितने दिन आंसर आजाता 25 days आजाता और वो किसका आंसर हो जाता B का उमीद करता हूँ कि आपको इसमझ में आ गया होगा ठीक है, वारपास इसको वही कर देते है जो हमसे पूछा गया था या 3 ठीक और यह उन लोगों का क्या हो गया अंसर 16 2 by 3 भन गया ठीक है दोस्तों चलिए, यह efficiency का हमारा concept के लिए रोचुका है आगे बढ़ते हैं अगला question देख लेते हैं Question efficiency पे ही है लेकिन level इसका थोड़ा सा अप है ठीक क्या सा है, क्या है, वो देख लेते हैं लो Question में बोला गया है कि A takes 3 times as long as B and C together जितना time B और C एक साथ लेते हैं काम को करने में उतना ही काम A अकेला 3 भुने टाइम में करता है ठीक है To do a joke B takes 4 times B अकेला 4 भुना टाइम लेता है अगर A और C उसको 7 करते हैं उतने टाइम के ठीक अगर 3 उसकाम को पूरा करते हैं तो 24 दिन में काम पूरा कर लेते हैं आपको बताना है कि A अकेला कितने दिन में उसकाम को पूरा करेगा A किसी कार्य को B तथा C की तुना में 3 भुने समय में करता है B उसी काम को A तथा C की तुना में चार वहां समय में पूरा करता है यदि तीनों मिलकर उस काम को 24 दिन में पूरा करते हैं तो A अकेला कितने दिन में पूरा करेगा ठीक है कैसे करेंगे कुछन तो थोड़ा है टिपिकल लग रहा है समझ लेते हैं चलिए देखते हैं क्या अप्रोच हम लोगों की रहेगी ठीक है यह है A और यह B प्लस C यह है B और यह A प्लस C ठीक है टाइम का अगर मैं देखूँ तो टाइम के अकॉर्डिंगली हम लोगों के पास में क्या मिला कि यह एक अगर लेता है तो यह अगर तीन टाइम लेता है तो यह एक और काम के अगर बात करते है तो यह एक काम करता है और यह तीन इफिसिएंसी ठीक यहाँ पे यह अगर चार लेता है तो यह एक और काम कितना करता है यह एक करता है और यह कितना कर लेते हैं चार ठीक है calculate करो तो यह complete हुआ चार और यह complete हुआ पाच है चलिए हम लोगों को time same करना है यहाँ चार है यह 5 हम लोगों को क्या करना है efficiency time equal बनानी है चलिए देखते हैं इस 5 का multiply यहाँ कर दीजिए और इस 4 का multiply यहाँ कर दीजिए आपके पास में समयकान कुछ इस तरीके से आगी यह यहाँ पर यह बनेगा पाच का multiply करके 5 ratio 50 और यहाँ बनेगा यह cover up करके 4 ratio 60 मतलब अगर हम बात करें efficiency total कितनी है 20 यहाँ पर इतनी है 20 इसका मतला हम लोगों ने क्या किया वो time के साथ साथ efficiency क्या बना दी इनकी same बना दी ठीक है आगे कैसे करेंगे वो देख लेते हैं यह रफ कर दो ठीक यहाँ से देखते हैं हम लोग आगे कैसे बढ़ेंगे efficiency हम लोगों के पास में कितनी है total 20 है पहली वाली equation में हम लोगों के पास में आया है A और B प्लस C यहाँ पे 5 और यह आया है 15 दूसरे वाले में B और A प्लस C यहाँ कितना है चार और यह 16 अब देखो यहाँ से मेरे पास में इंडिविज्वल निकले गया A काम कर सकता है पाच बी करेगा चार और टोटल कितना है 20 अगर A ने पाच बी ने चार तो C बचा हुआ है मेरे पास में तो C कितना करेगा इस 20 में से इंडिविज्वल एफिसेंसी हो गई चलिए अब यह कह रहा है कि तीनों के तीनों मिलकर तीनों मिलकर तो तीनों मिला दो 24 दिन में काम करते हैं और किसका पूछा है A के अकेले का और यह मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना आ जाएगा 96 और यह हम लोगों का क्या होगा अंसर होगा ठीक है यह वर्शन साथ किसी यर के मेंस में पूछा गया था ठीक उमीद करता हूँ कि आपको यह वर्शन अच्छ दी गया है और यह भी पिर से किसी नाइकित आग्जां में As इडेश पूछ लिया गया था ठीक है वर समलोगों क्या है डीट चेंज करनी है नतिंग एल्स रोसे इस क्या होग आप्रोच क्या होगी वही सेम यहाँ पर दिया गया है ओ है बी किसी काम को variance करता था A and C के तो B A and C और C करता है कितना twice A and B के ये लो thrice करता है तो तीने किसका क्या हुआ time और एक तीन क्या हो गई efficiency complete कितना हुआ ये 4 यहाँ पे ये twice करता है तो यहाँ पे आप क्या कर दूँगे 3 multiply कर दीजिए यहाँ पे इस पे कितने की हो जाएगी 3 की और यहाँ कितने की हो जाएगी 4 की ठीक है तो मैं multiply करता हूँ तो और लोगों को क्या बन के आएगा 3 ratio 9 और 4 ratio 8 यहाँ टोटल कितना हुआ 12 टोटल कितना हुआ 12 ठीक है और यह टोटल क्या है मेरे पास में efficiency टोटल efficiency कितनी बन गई 12 बन गई ठीक है अब यतना तो लोगों के समझ में आ गया कि पहले time रखो उसकी efficiency time कर बना लो उल्टा हो जाती है multiply करो cross कर लीजिए ठीक है आगे की approach क्या होगी उसको देख लेते हैं एक बार score up कर दू टोटल कितना है मेरे पास में 12 अब यहां से नया ratio बना है B A C और C A B का क्या बना 39 और क्या बना 48 यहां से साब साब दिख रहा है B कितना हो गया 3 C कितना हो गया 4 और total efficiency कितनी हम लोगे के पास में 12 तो 3 और 4 7 12 में माइनस करूँगा तो A कितना रह जाएगा 12 माइनस 7 तो यह मेरे पास में क्या आ गई A की efficiency अब देखते है question में क्या दिया गया है question में का आ गया है तीनों मिलकर 10 दिन में काम कर देते हैं तो 4 और 3 7 7 और 5 12 तीनों मिलकर 10 दिन में पुछाए A अकेला तो 5 multiply by A days और 5 से यह दो बार और A days कितने आ गए मेरे पास में 20 days sorry 24 days और यह हम लोगों क्या होगा answer होगा ठीक है तो यह की तरीकी के हम लोगों ने दोनों questions कर लिया है हम लोगों को concept अच्छे से के लिए हो गया होगा ठीक है अगले question की बात कर लेते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से दिया गया है कि A is 30% more efficient than B A B से 30% क्या है अधिक efficient है जैसे B A अगर 100 माल लो तो A कितना हो जाएगा 130 हो जाएगा ठीक है B 12 दिने तक काम करता है और बचा हुआ काम A 30 दिन में खत्म कर देता है ठीक है महना B ने 12 दिन में कुछ काम किया होगा उसको अलग रख लो और जो काम बच गया उसको A कर लेता है सिर्फ 30 दिनों में ठीक आपको बताना है कि सिर्फ आधा काम B कितने दिनों में पूरा करेगा ठीक है चलिए देख लेते हैं किस परकार से इस question को approach करना है हम लोगों को उस पर focus करते हैं ठीक है देखते हैं efficiency की अगर बात करूं तो a और b अगर b 100% है तो a कितना हो जाएगा 130% ठीक अब इसी efficiency से अगर मैं time की बात करूं तो time क्या हो जाएगा मैंने बता था उल्टा हो जाता है तो a और b के लिए अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा 10 और 13 क्योंकि एक 0 से 10 cancel हो जाएगी ठीक है आगे देखते हैं इस question को कैसे approach करेंगे हम लोग ठीक है दोस्तों चलिए आप देखते हैं इसने कहा है कि b works for 12 days and the remaining work is completed by a alone in 30 days अब देखो time अगर a 10 और b 13 है तो efficiency क्या हो जाएगी 13 और 10 अब देखो इसने कहा है कि a ने काम किया 30 दिनों तक a ने काम किया होगा 30 दिनों तक किस efficiency के साथ में 13 की efficiency के साथ में तो कितना काम किया होगा 390 काम किया होगा ठीक है बी ने काम किया है कुल 12 दिनों तक किस efficiency से 10 efficiency से यानी 120 काम किया होगा इनको add करोंगे तो answer आ जाएगा 510 यह क्या है total work यह क्या है total work ठीक है इतना उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा अब देखते हैं आगे यह हम तोको का total work 510 मुझे यह total work किस पर करवाना है खत्म बी पर करवाना है ठीक और किस efficiency से खत्म करेगा 10 efficiency से यानी कितने दिनों में खत्म कर लेगा 51 दिनों में 51 देज में लेकिन उसने मुझे आधा काम करने को बोला है अगर वो पूरा काम 51 दिनों में करता है एक option में यह कुछन आया था तो एक option में था ठीक और बच्चों ने वो 51 लगा के answer कर दिया था गलत हम लोग अगर यहां तक आ गए तो एक बार कुछन को फिर से पढ़ लो भाई how many days will be working alone can complete half the work हमसे half करवा रहा है यह पूरा है तो आपके लिए क्या करेंगे हम लोग इसको half कर देंगे तो आपका answer कितम आ गया 25.5 डेज और यही हम लोगों का क्या होगा answer होगा ठीक है उमीद करता हूं कि आपको यह question भी अच्छे समझ में आ गया होगा अगला question हम लोग दोस्तों देख लेते हैं यह बहुत अच्छा question है मेरा favorite question है ठीक क्यों है favorite वो अभी आपको पता चली ज अच्छी के लिए mostly वह बुक चल रहे है आजकर किरन उस बुक में mostly traditional method की हुए है no doubt बहुत अच्छी book है ठीक है कहना है 40 आदमी किसी काम को 40 दिन में कर देते हैं सभी ने काम एक साथ सुरू किया लेकिन हर एक दस्वे दिन के खत्म होने पर 5 आदमी काम चोड़कर चले जाते हैं अब आपको बताना है काम कितने दिन में खत्म होगा मैंने आज से काम सुरू किया दस्वे दिन के बाद में पाँच आदमी काम छोड़ गए फिर दस दिन बाद पाँच आदमी काम छोड़ के जाएंगे फिर दस दिन बाद जाएंगे फिर दस दिन बाद जाएंगे सिलसिला और यस दिन में कॉम्तितकिक टैक है ? हम लोग देखते हैं इसकी अप्प्रोच क्या होगी ? इस ने का है 40 लिए 40 दिन में काम कर लेते हैं मैं देख लेता हूं मेरा तोटल रोक कितना होगा ? टोटल वरक मेरे पास में कितना अब जाएगा ? उसको देखते हैं चालिस आदमी चालिस दिन तक काम करेंगे तो इसका मतलब यह क्या है 1. scrolling मेरा पास में क्या हो जाएगा टोटल वर्क हो जाएगा बस यहीं पर इतना दियान बेंडा अब पहले दिन काम के लिए 40 के 40 आदमी आये होंगे और उन्होंने 10 दिन तक काम किया होगा इसका मतलब कितना काम कर दिया होगा? 400 अब बारी आई काम छोड़के जाने की तो 5 आदमी काम छोड़कर चले जाएंगे आदमी बचेंगे 35 और अगले 10 दिनों तक वो ही 35 आदमी काम करेंगे कितना काम कर दिया होगा 350 फिर बारी आई काम छोड़ कर जाने की तो पाँच आदमी फिर से काम छोड़ कर चले गए होंगे इसका मतलब काम अदमी रह गए मेरे पास में 30 और अगले 10 दिनों तक वो ही दोग काम करेंगे और काम कितना हो जाएगा मेरे पास में 300, ठीक है, अगला, फिर से बारी आई काम चोड़ कर जाने की, आदमी रहेगा 25, अगले 10 दिनों तक काम करेंगे, ठीक है, तो मेरे पास में काम कितना हो जाएगा, 250, अब एग गलती मत कर देना, कि सर 10, 10, 10, 10 दिन पूरे हो गए, ये दिन पूरे थे, जब आदम में घट रहे हैं, तो इस काम किलब क्या है, काम की efficiency घट रही है, और टाइम हमारा बढ़ रहा है, ये बात ठीक है, क्योंकि वो डिजिट बदल के भी आपको question दे सकता है, हम लोगों को count करना है, ये काम, ये काम मेरा पूरा 1600 हो जाना चीए, ठीक है, चलिए फिर, आगे हम लोगों के मतला अभी पहुचे नहीं है, तो आगया ये, फिर से 20 आदमी आएंगे काम करने के लिए, 10 दिन तक काम करेंगे और 200, यहाँ तक मेरा काम हो गया 1500, ठीक है, अब फिर से बारी आई पाच आदमी के छोड़ने की, पाच आदमी छोड़के गई, तो मेरे पास मे 15 रह गई, यह 10 दिन तक काम नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि मेरे पास में सिर्फ 100 काम बचा हुआ है, अब यहाँ से देखो क्या करेंगे, वर्क, डन कितना होगी है मेरे पास, 1500, यानि रिमेन कितना रहा मेरे पास, 16-100 में से 1500 को किया करदो आप? माइनस करदो, यानि कुल 100 काम बचा है, ठीक है? और 15 आद्मी तो 10 दिन में 150 काम करदेंगे, यानि जधा काम करदेंगे, हमें जधा नहीं करना, सिर्फ 100 काम करवाना है और वो 100 काम करने के लिए आदमी कितने आएंगे 15 क्योंकि आदमी अगला कितना है 15 है 15 से उसको डिवाइड कर दीजे 15 से किया 5 से किया 3 बार और 5 से किया 20 बार और यह हो गया 6 2 by 3 बचा हुआ जो काम हो कितने दिन हो जाएगा 6 2 by 3 उसने पूछा था टोटल काम कितने दिन पचास दिन तो हो गए मेरे पास में यह प्लस 6 2 by 3 हो गया मेरे पास में यह टोटल आंसर हो गया 56 2 by 3 देज और यही मेरा अंसर है इस क्रेश्चन को अच्छे से याद कर लेना यह कभी अगर आगी क्रेश्चन पूछा गया तो most probably as it is पूछा जाएगा और अगर डिजिट बदल के भी पूछा जाएगा तो आपके पास में अप्रोच आप इसी तरीके से इसको खत्म कर देंगे ठीक है दोस्तों आज तो दोस्तों हम लोगों ने efficiency का पूरा पार्ट complete कर लिया ठीक है जितने भी questions थे वह सभी किस पर बेस से efficiency पर बेस थे हम लोगों को अगर efficiency अच् देखे होंगे वह questions हम लोग अगले lecture में देख लेंगे और एक lecture create करेंगे हम लोग जो miscellaneous questions है मतलब कुछ mix-up बनाके questions पूछे जाते हैं time and work की अंदर उसमें से पहले पार्ट में से उठा लेता है कुछ efficiency में से डाल देता है कुछ कहीं से डाल देता है उन्हें mix-up करके वो पाइब सिस्टन जब हम लोग करेंगे तो कोई भी आपको तकलीफ नहीं होने वाली है ठीक है फिर भी अगर कोई आपको doubt होता है किसी भी question में किसी भी topic में किसी भी concept में जो आप क्लिया ना हुआ हो तो आप comment box में उसको डाल सकते हैं या फिर आप मेरी email आए पर भी मुझे mail कर सकते हैं मेरे बहुत से दोस्त है जो विवर्स हैं उन्हें से ही मेरे बहुत इच्छे दोस्त जो आप लोग सभी दोस्त है ठीक है mail करते हैं questions को नीचे भी डाल देते है comments box में भी और में उनके reply जरूर करता हूं ठीक है facebook.com backslash be right vision classes मेरा page है facebook पे आप उस पर भी जाके उसको like कर सकते हैं ताकि आपको वहां से books के links मिल जाएं वीडियो के links आपको मिल जाएं ठीक है आप इस चैनल को subscribe कर सकते हैं ताकि आपको आने वाली जितनी भी वीडियो हैं उन सबकी notifications मिलते हैं और बागी की वीडियो उसको भी आपको बराबर update मिलती रहें ठीक है दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से सीख रहे हैं नोस बना रहे हैं ठीक है अच्छे से आपकी preparation चल रही है इसी आगे सिलसले में हम लोग सीखते रहेंगे आपको बहुत-बहुत all the best है और थैंक्यू very much for this video